मा दुर्गा की उपासना करने से ब्यक्ति के सोचने और फैसला लेने की जो सक्ती है वो अद्भुत हो जाती है उनका तरीका बेहतर हो जाता है और वो इतने जागरित हो जाते हैं कि वो जिस दिसा में भी आगे बढ़ना चाहें उसी दिसा में पॉजेटिव और आगे बढ़ दिन की जाती है मा काल रात्री कौन है उनके बारे में तमाम बाते जारी है कैसे उनको मनाएं क्या भोग लगाएं और उनके पसंदीदा पुस्प कौन से हैं कौन से मंत्र हैं आईए जानते हैं बिस्तार से एक बहुत बड़ा दानव था रक्त बीज उसने देवों और जन्मानस को परेसान कर रखा था और उसकी बिसेष्टा ये थी कि जब उसके खून की बुंद रक्त जिसको कहते हैं धर्ती पर गिरती थी तो उससे उसी के तरह हूबहू वैसा ही नया रूप लेकर वह बन जाता था और फिर सभी भगवान सिव जी के पास जाते हैं सिव जी को पता था कि देवी पारवती ही उसे खत्म कर सकती है और सिव जी ने देवी से अनुरोध किया इसके बाद मा ने स्वेम सकती संधान किया और मा पारवती का चेहरा एकदम भयानक डरावना सा दिखने लगा फिर जब वो एक हाथ से रक्त बीच को मार रही थी तभी दूसरे हाथ में मिट्टी का पात्र खपर में से जहल लेती थी यानि कि रक्त के बुंदों को जमीन पर गिरने ही नहीं देती थी और उन बुंदों को मिट्टी के खपर में ले लेती थी और पीने लगी तो इस तरह रक्त बीच को मारने वाली जो मा पार्वती का नया रूप को ही हम कालरात्री कहते हैं मा दुर्गा के सब्तम सकती कालरात्री के नाम से जानी जाती है और दुर्गा पूजा के साथमे दिन नौरात्र के साथमे दिन मा कालरात्री की मारने वाली है और सेल्फ एनरजी संधान करने वाली है इसी एनरजी के अंस को आसिरबात सरूप मा अपने भक्तों को देती है अब नाम से ही पता चलता है कि मा दुरगा की यह सातवी सक्ती काल रात्री है जिनके सरीर का रंग घने अंधकार की तरह एकदम काला है और इनका रूप भ्यानक है सिर के बाल बिखरे हुए हैं और गले में बिद्धूत की तरफ चमकने वाली माला है इनकी सवारी गदर्व यानि गधा है अंधकार में इस्थीतियों का बिनास करने वाली सक्ती है मा काल रात्री और काल से भी रक्षा करती है मा के तीन नेत्र है और तीनों ही नेत्र ब्रह्मांड के समान गोल है इनकी सांसों से अगनी निकलती रहती है गंधर्व की सवारी करती है उपर उठेवे दाहिने हाथ में की जो मुद्रा है भक्तों को बर देती है और दाहिने हाथ की तरफ नीचे वाली मुद्रा अभे मुद्रा में है बाए तरफ के उपर वाले हाथ में लोहे का काटा है और नीचे वाले हाथ में खडग है इनका रूप भले ही भैंकर हो लेकिन यह सदैब सुप फल देने वाली मा है इसलिए इनका नाम सुभंकरी भी है आईए जानते हैं इस दिन मा कालरात्री की पूजा करने से सनी समंदी तमाम दोसों से भी मुक्ति मिलती है सनी देप को परसंद किया जाता है और मा कालरात्री को परसंद करने से सत्रू बिरोधी कभी आपका कुछ बिगाड़ी नहीं सकते नेगेटिव एनरजी तंत्र मंत्र का असर भी आप पर नहीं होता तो मा की अरात्ना करने से सत्रू बिरोधी तो सांथ होते ही हैं भै से बीमारी से छुटकारा मिल जाता है और सनी देव जो हैं यानि सनी गरह कंट्रोल होता है तो मा काल रात्री जो सात्वा सरूप है मा का उससे सनी गरह को कंट्रोल किया जाता है तो क्या करें कैसे सब कुछ बहतर हो जाए तमाम बाते जारी हैं वीडियो के अंतक बनी रही है देखिए मां को सबसे पहले तो आप सुवस्वव असनान बिगेर करके घर की जब सफाई कीजएगा उसके बाद सबसे पहले तो असनान बिगेर करके आप स्वक्षवस्त्र धारन करें और ये वस्त्र होगा अगर आप सफेद या लाल रंग के कपड़े पहने तो जादा अच्छा है हलांकि मा की पूजा आधी रात में करने का भी विधान है उसके बारे में भी हम बताएंगे लेकिन सबसे पहले सिंपल तरीके से आप सुबह किसमें कैसे पूजा करेंगे तो अच्छा है अब मा को लाल पुस्प यानि लाल गुड़हल के पुस्प अतीप्रिये हैं नौरात्र में किसी भी दिन अगर लाल गुड़हल की पुस्प की माला आप मातारानी को पहना दें तो बड़े से बड़े सत्तुरू बिरोधी भी सांथ होते हैं और जीवन में उन्नती के मार्ग खुलते हैं मा को गुड़ का भोग अतीप्रिय है तो जब आप पुझा कीजिएगा तो एक पात्र में गुड़ का भोग उनको लगाईएगा और जब गुड़ का भोग लगाएं तो आधा आधा यानि कि गुड़ के भोग को दो हिस्सा कर लीजेगा भोग लगाने के बाद आधा आप पूरे परिवार के साथ खाईएगा और आधा ब्रह्मन को दान दे दें पास के मंदिर में रख दें या किसी गरीब को दे दें ये जो गुड़ है आधा इससे क्या होगा जीवन में खुसियां आती रहेगी अब माता रानी को परशन करने के लिए आप रात में एक छोटा सा परियोग कीजिएगा रात यानि की करीब रात ग्यारत से एक के बीच कर सकते हैं ये पयोग नहा धोलें स्टान बेगरे करके फ्रेस कपड़े पहन लें सफेद या लाल रंग का वस्त्र धारन कीजिए अब अपने ही घर में माता रानी के सामने एक घी का दिया जलाईए दीपक जलाकर आप बैट जाईए दीपक ठीक उसी प्रकार से होगा लाल धागे की बाती होगी और दो लॉंग होगा फिर माता रानी को गुड का भोग लगा है अब वहाँ पर बैट कर आपको एक और काम करना है आपको चाहिए होगा 108 लॉंग याद रखिए 108 लॉंग अब ये लॉंग आप एक बार अच्छे से सब फ्रेस फ्रेस लॉंग देखकर चुनकर एक जगह एक साइड में कठा करके रख लीजे एक पात्र में और आप बैट जाएए इसके बाद आप एक मंत्र है ओम एंग रिंकलिंग चामुनडाई विच्च है ओम एंग रिंकलिंग चामुनडाई विच्च है इस मंत्र का जब एक करिये और एक लोंग मातारानी को अर्पित कीजिए फिर मंत्र जब ये फिर लोंग अर्पित कीजिए यानि 108 बार में 108 मंत्र और 108 लोंग अर्पित किये जाएंगे फिर तमाम लोंग को इकठा करके अगनी में डाल कर जला दे और ये लॉंग जलाने के बाद मातारानी से प्रार्थना करें आपके सत्रू बिरोधी सांथ हो जाएंगे वो आपको फिर कभी नुकसान नहीं पहुचा पाएंगे और जब ये प्रक्रिया कीजिएगा सांथ रहके कीजिएगा और यैसे आप भीच बीचमें बात नहीं करना है और यह आपर रात में इभी जला सकते हैं ऑपके अस्तान से आपको कभी प्रिसान नहीं करेंगे और एक और चीज है देखिए कभी कभी क्या होता है दुस्मन कुछ ज़्यादा ही परिशान करते हैं तब ऐसे में कभी ऐसा भी होता है कि आपका सनी बिगडा हुआ है अब आपका नोकरी बैपार में परिशानी आ रही है जीवन में कदम कदम पर बाधाये हैं हो सकता है अबिस्त परिशानियों से बाधाओं से पीडाओं से मुक्ति पाने के लिए आप मां काली को गुड़हल का पुसपर पित करें यह परियोग आप कभी ही कर सकते हैं सुबह में साम में जो अब परियोग हम आपको बताएंगे कभी भी पर सकते हैं आप अपनी च्छा-नुसर करें तो 7ムंदी जो भी दोस्त लोसा वह सांत हो जाएंगा आपको दुबारा से परिशांत नहीं करेंगे और somethin के भी मंत्र का इस दिन जप करने का है अट पहसrovा खरनेव क जब कीजिएगा प्रार्थना कीजिएगा सनी पीडा सांथ हो जाएगी और जीवन में धेर सारी खुसी आएगी तो ये तो थी सात्वे दिन नवरात्र के सात्वे दिन मा कालडात्री की पूजा कैसे करें और कैसे उनको मनाएं एक और बात अभी तक अगर आपने मननत का का लेकर किसी भी भगवान के मंदिर में जाया अगर मा दुर्गा का मंदिर हो तो और भी अच्छा अपनी मनोकामना कहते हुए धागा बांद दीजिएगा आपकी मननत पूरी होगी अगर आप नवरात्र में नित्य दिन साम में या सुबह में आप हवन भी करते हैं तो एक लिंग लिंग चामुंडाय विच्चे स्वाहा बोल कर सत्रू सांथ हो जाएंगे धन्यवाद फिर मिलेंगे जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें और कमेंट में हर हर महादेव चरू लिखे